हेलो नमस्कार साथियों, welcome to royal study. दोस्तों SSC CHSL tier 1 exam 2024 की स्पेशल वीडियो हम आपके लिए लेकर आ चुके हैं। और गाइस इस वीडियो में हम स्पेशल आपको जितने भी एसएससी के द्वारा 2024 में क्वेश्चंस पूछे गए हैं बिल्कुल नए पैटर्न के, वो हम यहाँ पर आपको बताएंगे। और आपकी एग्जाम आप सभी को बताइए एक तारीख से स्टार्ट है, यानी कि कल से स्टार्ट है। और आप सभी के लिए ये जो क्वेश्चन है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगे। आप सभी एग्जाम से पहले इस वीडियो को जरूर से देखकर जाइएगा। सीधे सीधे क्वेश्चंस यहाँ से गारंटी के साथ कह सकते हैं कि यहीं से आपको देखने को मिलेंगे। और अभी तक जितने भी एग्जाम हुई है, जैसे कि अगर अपन बात करें डी ट्रिपल एस बी की, इसके अलावा एसएससी की और भी एग्जाम हुई है, एसएससी टेन प्लस टू यानी कि ट्वेल्व जो पोस्ट की एग्जाम थी फेज ट्वेल्व की, उसकी में, इसके अलावा एसएससी सीपीओ में भी यहाँ से क्वेश्चंस बने। तो आप जरूर से सीएचएसएल के लिए यहाँ से इस वीडियो को पूरा देख लीजिएगा। एग्जाम से पहले देख कर जाना है आप सभी को, सीधे सीधे प्रश्न यहाँ से आपके एग्जाम में बन रहे हैं, तो आपका ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, ओनली क्वेश्चन एंड आंसर दोनों की बात हम इस वीडियो सीरीज में करेंगे। आप सभी से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक नहीं किया लाइक शेयर कर दीजिएगा। हमारा जो पहला प्रश्न है आपकी स्क्रीन पर आ चुका है और इस वीडियो के लिए पीडीएफ के लिए आप टेलीग्राम से भी कनेक्ट हो सकते हैं, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। देखिए पहला प्रश्न है, विश्व में जीएसटी सर्वप्रथम किस देश ने लागू की थी? तो विश्व में पहली बार या सर्वप्रथम जीएसटी जो लागू की थी ये फ्रांस ने की थी 1954 उन्नीस सौ चौवन में। काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और यहाँ से ये क्वेश्चन कई बार बन चुका है। अगला क्वेश्चन है, भारत में जीएसटी कब लागू की गई थी? 1 जुलाई 2000 को भारत में जीएसटी लागू की गई थी 1 जुलाई 2017 से। क्लियर है। अगला क्वेश्चन है, भारत में जीएसटी दिवस कब मनाया जाता है? तो भारत में जीएसटी दिवस जो मनाया जाता है हर साल 1 जुलाई को मनाया जाता है, क्योंकि 1 जुलाई 2017 को जीएसटी भारत में लागू की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में जीएसटी मॉडल किस देश पर आधारित है? तो ये कनाडा जो देश है इसके मॉडल पर आधारित है, यानी कि जो जीएसटी मॉडल है भारत का ये कनाडा देश पर आधारित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जीएसटी को हिंदी में क्या कहा जाता है? तो जीएसटी को हिंदी में कहा जाता है, जीएसटी का बेसिकली आपको यहाँ से पूछा गया है, तो ग्रोस सर्विसेज टैक्स होता है, ग्रोस एंड सर्विसेज टैक्स। तो याद रखिएगा वस्तु एवं सेवा कर ये होता है। क्लियर है, वस्तु एवं सेवा कर आपका सही जवाब हो जाएगा। भारत में जीएसटी कौन सा संविधान संशोधन द्वारा लगाई गई, यानी कि जीएसटी जो लगाई गई इसके लिए कौन सा संविधान संशोधन किया गया? एक सौ बाईसवां संविधान संशोधन बिल 2016 में ये किया गया, याद रखिएगा आप सभी लोग। जीएसटी विधायक के पक्ष में कितने वोट पड़े थे? तो 336 वोट पड़े थे जीएसटी विधायक के पक्ष में। अगला क्वेश्चन है, जीएसटी विधायक के विपक्ष में कुल कितने वोट पड़े थे? तो ओनली 11 वोट पड़े थे विपक्ष में। अगला क्वेश्चन है, लोकसभा द्वारा जीएसटी बिल पास किया गया था। लोकसभा के द्वारा जीएसटी जो बिल पास किया गया था ये 3 अगस्त 2016 को किया गया था। गाइज यहां से गारंटी के साथ कह सकते हैं कि जीएसटी से अगर क्वेश्चन बनेगा तो एक सिंगल भी क्वेश्चन आपका बाहर नहीं जाएगा। हम आपको इसीलिए हम ये कवर करवा रहे हैं, यहां से ऑलरेडी आपके एग्जाम में क्वेश्चंस बन चुके हैं। जीएसटी बिल राज्यसभा में कब पास किया गया? तो लोकसभा में जो पास किया गया 3 अगस्त 2016 को, उसके 5 दिन बाद 8 अगस्त 2016 को ये राज्यसभा में भी पास किया गया।
जीएसटी बिल जो है राष्ट्रपति ने अपनी मंजूरी कब दी इसको? तो 8 ही अगस्त को, यानी कि जब राज्यसभा में यह पास किया गया, 3 अगस्त को लोकसभा में, 5 दिन बाद 8 अगस्त को राज्यसभा में और 8 ही अगस्त को राष्ट्रपति ने भी इसको मंजूरी दे दी थी 2016 को। माफ कीजिएगा, 8 सितंबर को यहाँ पर 8 अगस्त की यहाँ पर बात की जा रही है। 8 अगस्त राज्यसभा में यह पास हुआ था और उसके ठीक एक महीने बाद 8 सितंबर को राष्ट्रपति ने मंजूरी दे दी थी, माफी चाहेंगे इसके लिए, 8 सितंबर 2016 को। और भारत में जीएसटी लागू करने का जो सुझाव किस समिति ने दिया था? तो विजय केलकर समिति, इसने भारत में जीएसटी लागू करने का सुझाव दिया था। अगला क्वेश्चन है, सर्वप्रथम जीएसटी बिल का प्रारूप तैयार करने वाली समिति का अध्यक्ष कौन था? इनका नाम है असीम दास गुप्ता। सर्वप्रथम जीएसटी बिल का प्रारूप तैयार करने वाली समिति के अध्यक्ष थे असीम दास गुप्ता। जीएसटी के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? अमिताभ बच्चन, आपको याद रखना है। जीएसटी बिल को सर्वप्रथम पारित करने वाला राज्य कौन सा था? तो ये असम था। 12 अगस्त 2016 को सबसे पहले असम ने जो है जीएसटी बिल को जो है पारित किया था। पहला राज्य है भारत का असम, 12 अगस्त 2016 को। जीएसटी के अंतर्गत कितने अप्रत्यक्ष कर और कितने अधिभार शामिल किए गए? तो 17 अप्रत्यक्ष कर और 23 अधिभार जो है इसमें शामिल किए गए जीएसटी में। जीएसटी की संख्या में या जीएसटी संख्या में कुल कितने डिजिट होते हैं? तो 15 डिजिटल ये होते हैं। जीएसटी के अंतर्गत निर्धारित किए गए दरें यानी कि दरें कितनी प्रकार की हैं? तो ये चार प्रकार की दरें हैं, 5%, 12, 18 और 28%। सब पे अलग अलग रहता है, वो कैटेगरी वाइज रहता है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में जीएसटी परिषद का गठन किस अनुच्छेद के तहत किया गया? तो ये जीएसटी परिषद का जो गठन किया गया ये आर्टिकल 279 ए के तहत किया गया। जीएसटी परिषद मुख्यालय में सम्मिलित सदस्यों की कुल संख्या कितनी है? तो 33 आपका करेक्ट आंसर रहेगा। जीएसटी से बाहर किस किस को रखा गया? तो शराब, पेट्रोलियम वस्तुएं, इसके अलावा शिक्षा और स्वास्थ्य सेवा, इनको जीएसटी से बाहर रखा गया है। भारत में जीएसटी लागू करने वाला कितने नंबर का देश है? तो भारत में जीएसटी लागू करने वाला एक सौ इकसठवां देश है, ध्यान रखिएगा। भारत के पड़ोसी देशों की संख्या कितनी है? तो नौ सात यानी कि नौ जो है सात स्थलीय है और दो जलीय है, टोटल नौ है। तो सात जो है स्थलीय है और दो जलीय है, टोटल नौ पड़ोसी देश हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत के साथ कितने देश स्थल और जल सीमा लगाते हैं? तो भारत के साथ में बांग्लादेश, म्यांमार और पाकिस्तान, ये स्थल और जल सीमा लगाते हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत के स्थलीय सीमा से लगे सात देश कौन कौन से हैं? क्वेश्चन ऑलरेडी आपके एग्जाम में बन चुका है, थ्री स्टार लगा लीजिएगा। भारत के स्थलीय सीमा से लगे सात देश कौन कौन से हैं? तो इनमें से क्वेश्चन इस तरह से बनेगा कि भारत की स्थलीय सीमा से लगा देश कौन सा है? पाकिस्तान, अफगानिस्तान, चाइना, नेपाल, भूटान, म्यांमार और बांग्लादेश, ये सात जो देश है ये भारत के स्थलीय सीमा से लगे हुए हैं। भारत का सबसे छोटा पड़ोसी देश कौन सा है? तो ये भूटान हो जाएगा, आपको याद रखना है। पंचशील की घाटी किस देश में है? तो ये अफगानिस्तान में आती है पंचशील की घाटी। भारत के जलीय सीमा से लगे दो देश कौन कौन से हैं? एक मालदीव है, दूसरा है श्रीलंका। ये दोनों जो है जलीय सीमा से लगे देश है भारत से।
पाक जल संधि जो है किन दो देशों के बीच में, ये तो कई मल्टीपल टाइम आपके एग्जाम में क्वेश्चन बना है, थ्री स्टार लगा लीजिएगा। भारत और पाकिस्तान, भारत और श्रीलंका के बीच में पाक जलडमरू मध्य है, जिसको पाक पाक जल संधि भी कहा जाता है। विश्व वन्य जीव दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व वन्य जीव दिवस जो मनाया जाता है तीन मार्च को हर साल मनाया जाता है। मानव निर्मित प्रथम उपग्रह को समय भेजा गया था, किस समय भेजा गया था? तो ये यानी कि स्पुतनिक फर्स्ट को जो है भेजा गया था, मानव निर्मित प्रथम उपग्रह। संघीय मंत्रिपरिषद अपने आचरण के लिए किसके प्रति उत्तरदायी होती है? तो लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होता है। सजग रहो, यह किसका आदर्श वाक्य है? स्काउट का ये आदर्श वाक्य सजग रहो। विटामिन सी की कमी से कौन सा रोग होता है? तो स्कर्वी रोग होता है, आप सभी को बताइए। कई सारी मल्टीपल टाइम ये एग्जाम में आपका बना है। जॉर्डन और इसराइल के बीच कौन सा सागर स्थित है? तो भूमध्य सागर स्थित है जॉर्डन और इसराइल के बीच में। गोवा की स्वीकृत राजभाषा कौन सी है? तो ये कोंकणी हो जाएगी। हड्डियों एवं दांतों की संरचना के लिए क्या आवश्यक है? तो कैल्शियम आप सभी को पता ही है, हड्डियों की मजबूती और दांतों की संरचना के लिए आवश्यक होते हैं। नियाग्रा जलप्रपात किन दो देशों के बीच सीमा अवस्थित है? बीच देशों के बीच सीमा अवस्थित है तो कनाडा और अमेरिका के बीच में है नियाग्रा जलप्रपात। ब्रह्मांड में विस्फोटी तारा क्या कहलाता है? तो अभिनव तारा भी इसको कहा जाता है, विस्फोटी तारा को। वासी जनजाति का संबंध कहाँ से है? तो ये लक्षद्वीप आपका करेक्ट आंसर रहेगा। लॉर्ड मैकाले ने शिक्षा पद्धति कब लागू की थी? तो ये 1835 में इन्होंने शिक्षा पद्धति को लागू किया था लॉर्ड मैकाले ने। राष्ट्रीय युवा दिवस कब मनाया जाता है? तो ये हर साल 12 जनवरी को मनाया जाता है। ये हाल ही में D triple S B exam में ये क्वेश्चन आपका बना है। विश्व युवा दिवस कब मनाया जाता है? ये 12 अगस्त को मनाया जाता है, ये आप सब याद रखिएगा। राष्ट्रीय युवा दिवस 12 जनवरी को और विश्व युवा दिवस मनाया जाता है 12 अगस्त को। तो डेट तो सेम है, बस आपको मंथ आपको याद रखना है अगस्त और जनवरी, इसमें आपको कंफ्यूज नहीं होना है। शहीद दिवस कब मनाया जाता है? तो ये हर साल 30 जनवरी को मनाया जाता है शहीद दिवस। विश्व कैंसर दिवस कब मनाया जाता है? 4 फरवरी को विश्व कैंसर दिवस मनाया जाता है। गाइज हमने ये टॉप सिलेक्टेड क्वेश्चन निकाले हैं जो आपके एग्जाम में ज़्यादातर आ रहे हैं, दिवस वगैरह से, जीएसटी से। इन सभी को हमने एक साथ टॉपिक वाइज कलेक्ट करके एक ही वीडियो में हम सारे टॉपिक आपको कवर करवा रहे हैं। तो आप ये सीरीज को रामबाण सीरीज मान सकते हैं इस वीडियो को, क्योंकि ये वीडियो आप देख कर जाएंगे तो 110% आपके एग्जाम में करीबन आपको 8 से 10 क्वेश्चन इसी एक ही वीडियो से मिल जाएंगे। क्लियर है? अगला क्वेश्चन, राष्ट्रीय विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? तो यह हर साल 28 फरवरी को मनाया जाता है। प्रवासी भारतीय दिवस कब मनाया जाता है? तो ये 9 जनवरी को मनाया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? ये 8 मार्च को मनाया जाता है। पृथ्वी दिवस जो है ये 22 मार्च को हर साल मनाया जाता है। मजदूर दिवस कब मनाया जाता है? तो 1 मई को हर साल मजदूर दिवस मनाया जाता है। राष्ट्रीय एकता दिवस कब मनाया जाता है? 31 अक्टूबर को हर साल राष्ट्रीय एकता दिवस मनाया जाता है। सद्भावना दिवस कब मनाया जाता है? हर साल 20 अगस्त को सद्भावना दिवस मनाया जाता है। विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? 5 जून को विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है। विश्व विरासत दिवस कब मनाया जाता है? 18 अप्रैल को विश्व विरासत दिवस के रूप में मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, चेचक रोग किसके कारण होता है? तो ये विषाणु के कारण होता है, जो कि आप सभी को बताइए। झंडा दिवस कब मनाया जाता है? 7 दिसंबर को मनाया जाता है झंडा दिवस।
आतंकवादी विरोध दिवस कब मनाया जाता है? तो ये इकतीस मई को मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन, कपिल वस्तु का संबंध किससे है? गौतम बुद्ध आपका करेक्ट हो जाएगा। कपिल वस्तु जो है इसका संबंध है गौतम बुद्ध से। घूमर कहाँ का लोकनृत्य है? आप सभी को बताइए, घूमर कई बार आपके एग्जाम में पूछे जा चुका है। राजस्थान आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा घूमर के लिए। लुधियाना किस नदी के तट पर है? तो लुधियाना जो है ये सतलज नदी के तट पर स्थित है। मांडू उत्सव किस राज्य में मनाया जाता है? तो मध्य प्रदेश में मनाया जाता है। मध्य प्रदेश में मांडू उत्सव मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, मुख्य निर्वाचन आयुक्त की नियुक्ति कौन करता है? तो मुख्य निर्वाचन जो आयुक्त होते हैं इनकी नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। गेलेना किसका अयस्क है? तो सीसा का अयस्क है ये। शहीद दिवस आप सभी को अभी हमने बताया तीस जनवरी को हर साल मनाया जाता है। राष्ट्रीय बाढ़ आयोग का गठन कब किया गया था? उन्नीस सौ छिहत्तर नाइनटीन सेवेंटी सिक्स को राष्ट्रीय बाढ़ आयोग का जो है गठन किया गया था। अगला क्वेश्चन है, सौर परिवार का सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? तो ये बृहस्पति हो जाएगा, सौर परिवार का सबसे बड़ा ग्रह। भारतीय संविधान कब लागू हुआ था? छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को भारत के संविधान को लागू किया गया था या लागू हुआ था। पीलिया से कौन सा संक्रमित होता है? तो ये यकृत जो होता है ये संक्रमित होता है पीलिया से। गाय के दूध का रंग पीला क्यों होता है? तो ये कैरोटीन होता है इसमें, इसलिए ये गाय का जो दूध होता है ये पीला होता है। कुतुबुद्दीन ऐबक की जो मृत्यु हुई थी कैसे हुई थी? चौगान खेलते समय कुतुबुद्दीन ऐबक की मृत्यु हुई थी। आगरा शहर की स्थापना किसने की? सिकंदर लोदी ने की पंद्रह सौ चार में आगरा शहर की स्थापना। शिवाजी का राज्याभिषेक किस किले में हुआ था? तो रायगढ़ के किले में हुआ था शिवाजी का राज्याभिषेक। बंगाल का विभाजन कब निरस्त किया गया? उन्नीस सौ सात में। उन्नीस सौ सात में, उन्नीस सौ पाँच आप सभी को बताइए। बंगाल का विभाजन आप जरूर से कमेंट में कमेंट करके बताइएगा कब हुआ था। बंगाल का जो विभाजन निरस्त किया गया उन्नीस सौ सात में किया गया। महात्मा गांधी ने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सदस्यता कब त्याग दी थी? नाइनटीन थर्टी फोर में, उन्नीस सौ चौंतीस में। क्लियर है। अगला क्वेश्चन है, देश का सर्वोच्च खेल पुरस्कार कौन सा है? तो राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार है, जिसका नाम बदलकर मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार कर दिया गया है। अगला क्वेश्चन है, हैजा रोग संक्रमण के कारण होता है जीवाणु। जीवाणु जो संक्रमण है इसके कारण होता है हैजा। बक्सर का युद्ध कब लड़ा गया था? सत्रह सौ चौसठ में बक्सर का युद्ध हुआ था। सरहिंद नहर किस नदी से निकल निकल गई है या निकाली गई है? निकलती है, सतलुज नदी से निकलती है सरहिंद नहर। तुंगभद्र किसकी सहायक नदी है? तो कृष्णा नदी की सहायक नदी है तुंगभद्र। लक्षद्वीप किस सागर में स्थित है? अरब सागर आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। दीन बंधु के नाम से किसे जाना जाता है? तो सी एफ एंड्रयूज को दीन बंधु के नाम से जाना जाता है। अंग्रेजों का विरुद्ध संथालों का विद्रोह कब शुरू हुआ था? अठारह सौ पचपन में। संपत्ति का अधिकार कैसा अधिकार है? तो ये कानूनी अधिकार है या विधिक अधिकार है। अब पहले ये मौलिक अधिकार था, अब इसको मौलिक अधिकारों की सूची से हटा दिया गया है। संपत्ति का अधिकार ये है। अरावली की सर्वोच्च चोटी का नाम क्या है? तो गुरु शिखर पर्वत है अरावली की सबसे ऊंची चोटी। मालगुड़ी डेज पुस्तक के लेखक कौन है? तो आर के नारायण आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। शुष्क सेल का एनोड बना होता है तो ये जस्ता का बना होता है शुष्क सेल का एनोड। आधुनिक आवर्त नियम की का प्रतिपादन किसके द्वारा किया गया? तो मोसाले ने किया था आधुनिक आवर्त नियम का प्रतिपादन। संघ राज्यों के रूप में किस अनुच्छेद में घोषित किया गया है? संघ राज्यों के रूप में अनुच्छेद एक में कहा गया है।
भारत में बैंक पर नियंत्रण के रूप में काम करता है तो भारतीय रिजर्व बैंक यानी कि आरबीआई काम करता है। सभी बैंकों का बैंक है आरबीआई और सभी को रेगुलेट करता है। भारत की पहली बोलती फिल्म का नाम क्या है? आलम आरा आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। सल्तनत काल में सर्वोच्च न्यायाधीश होता था सुल्तान। सल्तनत काल में सर्वोच्च जो न्यायाधीश होता था ये सुल्तान होता था। गदर पार्टी की स्थापना किसके द्वारा की गई? लाला हरदयाल के द्वारा गदर पार्टी की स्थापना की गई। महादेव गोविंद रानाडे को क्या कहा जाता है? महाराष्ट्र का सुकरात इनको बोला जाता है। गोविंद रानाडे, जिनका पूरा नाम है महादेव गोविंद रानाडे, महाराष्ट्र के सुकरात इनको कहा गया है। दस्तक प्रणाली को किसके द्वारा समाप्त किया गया? तो ये वॉरेन हेस्टिंग ने किया था, आप सभी को बताइए। दस्तक प्रणाली वॉरेन हेस्टिंग के द्वारा समाप्त की गई। अगला क्वेश्चन है, कपास का सबसे बड़ा उत्पादक और निर्यातक देश कौन सा है? तो ये संयुक्त राज्य अमेरिका यानी कि यूएसए आपका हो जाएगा, United State of America. Maurya काल में शिक्षा का प्रसिद्ध केंद्र कौन सा था? तो ये तक्षशिला था। दिल्ली का प्रथम मुस्लिम शासक कौन था? कुतुबुद्दीन ऐबक, आप सभी को बताइए। दिल्ली में प्रथम अफगान राज्य का संस्थापक हुआ था बहलोल लोधी था ये। शहर का प्रमुख घटक होता है फ्रक्टोज, शहद ये है शहद, फ्रक्टोज आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। जनगणना की सूची के अंतर्गत आता है, यानी कि किस सूची के अंतर्गत आता है? संघ सूची के अंतर्गत ये आती है। मछली के यकृत तेल में कौन सी विटामिन होती है? तो विटामिन डी इसमें पाई जाती है। क्षुद्र ग्रह किन ग्रहों के बीच से देखे जाते हैं? मंगल और बृहस्पति ग्रह के बीच देखे जाते हैं। तुलबुल परियोजना किस नदी पर है? तो ये झेलम नदी पर है तुलबुल परियोजना। बाबरनामा के लेखक कौन है? इनका नाम है बाबर। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? 8 मार्च को हर साल अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है, इंटरनेशनल वुमेन्स डे। अगला क्वेश्चन है, मानव शरीर का सामान्य तापमान कितना होता है? तो सैंतीस डिग्री सेल्सियस होता है। अंतिम मुगल सम्राट कौन था? बहादुर शाह जफर। भारत छोड़ो आंदोलन का नारा किसने दिया था? महात्मा गांधी के द्वारा दिया गया था। एंजाइम की का मूल रूप होता है प्रोटीन, करेक्ट आंसर है। सौर मंडल का सबसे चमकीला ग्रह कौन सा है? तो शुक्र ग्रह करेक्ट आंसर रहेगा। बिंदुसार किस वंश का शासक था? मौर्य वंश का शासक था बिंदुसार, आप सभी को बताइए, मौर्य वंश करेक्ट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन है, लिंगराज मंदिर किस जगह स्थित है? तो ये भुवनेश्वर में है, भुवनेश्वर ओडिशा में। मकाओ की मुद्रा का नाम क्या है? पटाखा इसको कहा जाता है। पृथ्वी का एकमात्र उपग्रह है तो चंद्रमा हो जाएगा। बाणभट्ट किसका राजकवि था? तो ये हर्ष का राजकवि था बाणभट्ट, याद रखिएगा। हाइड्रोजन बम का आविष्कार किसने किया था? तो एडवर्ड टेलर के द्वारा जो है हाइड्रोजन बम का आविष्कार किया गया था। विश्व स्वास्थ्य दिवस कब मनाया जाता है? हर साल 7 अप्रैल को विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया जाता है। दक्षिण अमेरिका में चारागाह को क्या कहा जाता है? पंपास इनको बोला जाता है, घास के मैदान को। भारत में प्रथम स्वर्ण मुद्राएं चलाई गई थी तो यूनानियों ने चलाई थी या यूनानियों के द्वारा चलाई गई थी। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम जो मुस्लिम अध्यक्ष थे इनका नाम है बदरुद्दीन तैयब जी। आपको याद रखना है, मल्टीपल टाइम आपकी एग्जाम में ये सारे क्वेश्चन जो हम जितने भी आपको बता रहे हैं आपके एग्जाम में 110% क्वेश्चन बनेगा, एक सिंगल क्वेश्चन बाहर यहाँ से नहीं जाएगा।
राज्य अपहरण यानी कि अपहरण इसको बोला जाता है। राज्य अपहरण नीति किसने चलाई थी? तो लॉर्ड डलहौजी की लॉर्ड हड़प नीति थी, हड़प नीति जिसको अपहरण भी कहा जाता है। आर्थिक अपक्षय सिद्धांत के प्रतिपादक कौन थे? दादा भाई नौरोजी। राज्यसभा में मनोनीत सदस्यों की अधिकतम संख्या कितनी होती है? तो बारह होती है, ट्वेल्व। सुंडा जलडमरू मध्य किन दो देशों के बीच में स्थित है? सुमात्रा एवं जावा के बीच में स्थित है। राष्ट्रीय आय का आकलन किसके द्वारा कराया जाता है? केंद्रीय सांख्यिकी संगठन होता है, ये कराता है राष्ट्रीय आय के आकलन। अगला क्वेश्चन है, गांधी इरविन समझौता कब हुआ था? तो पांच मार्च उन्नीस सौ इकतीस को गांधी इरविन समझौता हुआ था। विश्व बैंक का मुख्यालय कहाँ पर है? वाशिंगटन डीसी यूएसए में स्थित है विश्व बैंक का मुख्यालय। योजना आयोग का अध्यक्ष कौन होता है? तो योजना आयोग का जो अध्यक्ष होता है ये प्रधानमंत्री होता है। अर्थशास्त्र का जनक किसे कहा जाता है? एडम स्मिथ करेक्ट आंसर रहेगा। शिक्षा की सूची के अंतर्गत आता है तो शिक्षा आता है समवर्ती सूची में। इंडिया हाउस कहाँ पर है? तो ये लंदन में देखने को मिलता है इंडिया हाउस। लाफिंग गैस का रासायनिक नाम क्या है? नाइट्रस ऑक्साइड इसको कहा जाता है लाफिंग गैस को। अगला क्वेश्चन है, भारत में बैंकों का पहली बार राष्ट्रीयकरण कब हुआ था? तो ये उन्नीस सौ उनसत्तर में, नाइनटीन सिक्सटी नाइन में भारत में पहली बार बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया। मुद्रा राक्षस के लेखक कौन है? इनका नाम विशाख दत्त या विशाखा दत्त इनको कहा जाता है। रूस की क्रांति कब हुई थी? उन्नीस सौ सत्रह में हुई थी रूस की क्रांति। मोनजाइट किसका अयस्क है? तो ये थोरियम का होता है। इंग्लैंड का प्रथम प्रधानमंत्री कौन था? रॉबर्ट वॉलपोल, ये इंग्लैंड के प्रथम प्रधानमंत्री थे। जोग जलप्रपात किस नदी पर है? तो शरावती नदी पर है, ध्यान रखिएगा। समुद्र विज्ञान संस्था जिसको राष्ट्रीय समुद्र विज्ञान संस्था कहा जाता है, कहाँ पर है? गोवा में ये स्थित है। राज्यसभा का पदेन अध्यक्ष कौन होता है? तो उपराष्ट्रपति होते हैं। भारत में प्रतिवार सेना दिवस कब मनाया जाता है? पंद्रह जनवरी को मनाया जाता है। चक्रवात किस कारण से आता है? निम्न दाब की स्थिति में चक्रवात आता है या इस कारण आता है। भारत में प्रथम रेल किसके शासनकाल में चलाई गई थी? लॉर्ड डलहौजी के शासनकाल में भारत में पहली बार रेल चली थी। सब्जी के उत्पादन में विश्व में भारत का स्थान कौन सा है? तो दूसरा हो जाएगा। भारत में कर्मचारी राज्य बीमा योजना की शुरुआत कब हुई थी? उन्नीस सौ बावन में। राष्ट्रीय युवा दिवस कब मनाया जाता है? तो बारह जनवरी को राष्ट्रीय युवा दिवस मनाया जाता है। महिलाओं को वोट देने का अधिकार प्रथम किस देश ने दिया था? महिलाओं को वोट देने का अधिकार प्रथम जो दिया था ये न्यूजीलैंड ने दिया था। वर्ल्ड वॉच इंस्टीट्यूट कहाँ पर है? तो ये वॉशिंगटन में है, वॉशिंगटन डीसी अमेरिका में। प्राकलन समिति में कितने सदस्य होते हैं? तो तीस सदस्य इसमें होते हैं। गाइज यहाँ पर हमने 150 जो क्वेश्चन आपको बताए हैं इसमें से गारंटी के साथ कह सकते हैं कि आपकी एग्जाम में 110% क्वेश्चन यहाँ से देखने को मिलेंगे, क्योंकि हमने ऐसे क्वेश्चन से आपको रूबरू करवाए जो आपके एग्जाम में डेफिनेटली हर एग्जाम में क्वेश्चन बनते हैं। हम इसका नेक्स्ट पार्ट भी आपको जल्द से जल्द देंगे ताकि आपका तीन सौ के लगभग जो क्वेश्चन है वो हम आपको एग्जाम से पहले सारे कवर करवा दें। उसके बाद में अगर आपकी डिमांड आती है तो इस सीरीज को हम दो चार वीडियो और डाल देंगे जिसमें आपके सारे के सारे क्वेश्चंस लगभग जो दो हज़ार चौबीस में पूछे गए हैं ऑल एग्जाम में, वो सारे हम कलेक्ट कर कर आपके लिए लेकर आ रहे हैं। तो आप सभी जरूर से इस सीरीज़ को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और आप वीडियो को लाइक भी करिएगा, क्योंकि इस वीडियो की वजह से आपको और वीडियोस मिल जाएंगे, है ना। तो इस वीडियो की वजह से काफ़ी सारे लोगों को हेल्प मिल सकती है, तो आप सभी शेयर जरूर से करिएगा। साथ ही इस वीडियो की पीडीएफ भी आप टेलीग्राम से जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगी। साथ ही हमारे एप्लीकेशन को भी डाउनलोड कर सकते हैं। क्लियर है, यहाँ से आप अच्छे से रिवीजन भी कर सकते हैं। तो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया कर दीजिएगा और मिलते हैं हमारे नेक्स्ट स्टडी वीडियो में ही। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।